हेलो हेलो हेलो, स्वागत है आप सभी का fun Doo Testers में। आज से हम डिस्कस करेंगे रियल टाइम एपीआई से हम एपीआई को कैसे टेस्ट करेंगे और end to end API testing समझेंगे। फ्रॉम now onwards आगे के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं रियल टाइम एपीआई कैसे यूज़ करेंगे, एपीआई के अगेंस्ट क्या क्या टेस्ट कैसे हो, होगा, सारे एपीआई पूरा कलेक्शन हम कैसे रन करेंगे और रियल में pre request script, environment test script, वो सारी data real time as a industry में कैसे यूज़ होता है वो सारे चीज़ें हम डिस्कस करेंगे आगे से के सेशन में। अपार्ट फ्रॉम हम ये भी डिस्कस करेंगे कि एपीआई का रिपोर्ट कैसे जनरेट होता है, अगर मेरे पास डेटा एक्सेल फाइल में है तो वो डेटा रन टाइम में कैसे फेच करूँगा, वो सारी चीज़ हम ट्रेलो की एपीआई से समझेंगे। तो ये सेशंस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वो होने वाला है और ज़रा सा भी मिस मत करिएगा, क्योंकि आपको पता नहीं चलेगा कि ट्रेलो बेसिकली क्या है और उसका एपीआई का टोकन कैसे जनरेट करना है, तो आप आगे के सेशन में टोकन जनरेट नहीं कर पाओगे और आप टेस्ट को एपीआई को रन नहीं कर पाओगे। तो this lecture is very very important for you. And आगे बढ़ने से पहले ये वीडियो को लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा और fun Doo Testers को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।
Camera rolling action.
तो अभी हम चलते हैं ब्राउज़र में। हमारा एम ये है कि ट्रेलो एप्लीकेशन क्या है वो समझना है और उसका टोकन कैसे जनरेट करना है वो देखना है। उसके लिए हमें ट्रेलो सर्च करना है, ट्रेलो लॉगिन, और हमें सबसे पहले ट्रेलो में लॉगिन कर लेना है। तो यहाँ पे मैं गया और बेसिकली हमें गूगल लॉगिन करना है, तो कंटिन्यू विथ गूगल, और यहाँ पे बहुत सारे ईमेल आईडी है तो ये ईमेल आईडी से मैं इसको लॉगिन कर लेता हूँ, कंटिन्यू करता हूँ। तो बेसिकली ट्रेलो में मेरा लॉगिन हो गया, तो उसका डैशबोर्ड ऐसे दिखेगा। ट्रेलो का मेन पर्पस क्या है कि ये एप्लीकेशन से हम रियल टाइम टास्क मैनेजमेंट करेंगे। अगर कोई भी प्रोजेक्ट में पांच बंदा काम करता है, सिंपल सा मैं आपको एग्जांपल दूं कि आपको घर में गेस्ट आ रहा है और आपको खाना बनाना है सारे गेस्ट के लिए, तो घर में चार मेंबर है तो उसके लिए अलग-अलग हम टास्क क्रिएट करेंगे कि जो मेल्स हो गए, जो पुरुष हो गए वो बाहर जाएंगे, जो भी वो प्लान के हिसाब से जो भी उसको राशन चाहिए, सब्जी चाहिए, वो सब परचेस करके लाएंगे। उसके बाद जो बच्चे हो गए या वो उसको धोने में, सफाई करने में मदद करेंगे। उसके बाद लेडीज़ है तो अप्रोप्रिएट कोई लेडीज़, फर्स्ट लेडीज़ सब्जी को चॉप करेगी, कटिंग करेगी। सेकंड है वो खाना बनाएगी। थर्ड पर्सन है उसका टास्क ये है कि उसको मेहमान को परोसना है खाना। तो सिमिलर वे में एक प्रोजेक्ट के ऊपर अलग-अलग डेवलपर्स और टेस्टर्स काम करते हैं, तो उसका टास्क क्या है वो हम कैसे ट्रैक करेंगे, वो पर्पस है ट्रेलो एप्लीकेशन का। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले हमें अलग-अलग वर्क स्पेस दिखेगी। तो ये निशांत का वर्क स्पेस है, सॉफ्टवेयर टेस्टिंग बुक, राम वाला, ट्रेलो वर्क स्पेस। तो बेसिकली सबसे पहले हम वर्क, वर्क स्पेस क्रिएट कर सकते हैं। तो कोई मैंने एक वर्क स्पेस क्रिएट किया, बेसिकली वो एक टीम हो गई, ये एक हाई लेवल टीम हो गई, team A, team B, team C, like that. तो ये एक टीम हो गई।
वर्क स्पेस क्रिएट करने के पहले यहाँ पे जाना है और यूट्यूब ट्यूटोरियल का एक वर्क स्पेस क्रिएट करता हूँ। ट्यूटोरियल और वर्क स्पेस टाइप में सिलेक्ट करता हूँ। फॉर एग्जांपल ये है एजुकेशन पर्पस और कंटिन्यू। तो ये एक मैंने वर्क स्पेस क्रिएट कर दी और उसमें जिसको जिसको इनवाइट करना है मैं इसका ईमेल आईडी से मैं इसको इनवाइट कर सकता हूँ। बट अभी इनवाइट करने की किसी को ज़रूरत नहीं है। आ, वो वर्क स्पेस में मैं गया, यूट्यूब ट्यूटोरियल का वर्क स्पेस में गया। उसके बाद यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं कि हमें बोर्ड बना सकते हैं। हमारा पर्पस क्या है उसके हिसाब से हम बोर्ड बना सकते हैं। तो ये वर्क स्पेस का ये है टीचिंग एपीआई टेस्टिंग, ये हमारा मेन गोल हो गया और हम वर्क स्पेस क्रिएट कर सकते हैं और उसका एक स्टार्ट विथ टेम्पलेट। तो यहाँ पे बेसिक टेम्पलेट मिल जाता है कि हमें कौन से पर्पस के लिए वो क्रिएट करना है, तो प्री डिफाइंड वो सेट डिज़ाइन मिल जाता है हमें। तो फॉर एग्जांपल मैं ये मान लो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के लिए या टीचिंग वीकली प्लानिंग, तो टीचिंग वीकली प्लानिंग का एग्जांपल लेके मैं वर्क स्पेस क्रिएट कर रहा हूँ। तो ये वर्क स्पेस क्रिएट हो गया, या इनिशियल सेशन है, beginning of the term, week one में क्या क्या सीखेंगे, एंड ऑफ द टर्म्स में, तो ये सारी चीज़ें बेसिकली ये वर्क स्पेस बन गया। ट्रेल हम एपीआई से ये समझेंगे कि वर्क स्पेस कैसे क्रिएट करेंगे, जो भी वर्क स्पेस है वो हमें फेच करना है तो हम कैसे फेच करेंगे, इसमें टीम को कैसे क्रिएट करेंगे। ये एक टास्क है, टास्क बेसिकली कार्ड में ऐड होता है। तो फॉर एग्जांपल आपका नाम मान लो राहुल है, तो राहुल राहुल टास्क वन, तो ये बेसिकली एक लिस्ट हो गया। ये कार्ड में मैंने राहुल का एक कार्ड बना दिया, राहुल के टास्क का, इसमें मैं उसके डिटेल्स ऐड कर सकता हूँ यहाँ पे। तो वो सारी चीज़ें हम एपीआई से कैसे करेंगे वो हम समझने वाले हैं। तो उसके लिए हमें कहाँ जाना है, trello api सर्च करना है। trello api डॉक्यूमेंटेशन, यहाँ पे द trello api से फर्स्ट वाला हमें वहाँ पे जाना है और ये यहाँ पे हमें कलेक्शन भी मिल जाएगा और उसका एक ओपन एपीआई भी मिल जाएगा। ये भी हम समझेंगे आगे के वीडियो में। अब हमें टोकन जनरेट कर, ये हमारा एपीआई का सेक्शन हो गया। ये सारी एपीआई से हमारे पास ट्रेलो की, बट हमें ये एपीआई को यूज़ करने के लिए हमें यहाँ पे मेंशन किया है कि एपीआई की और एपीआई टोकन चाहिए। तो हमें एपीआई की एंड एपीआई टोकन जनरेट करना है। तो उसके लिए एपीआई टोकन सर्च करना है गूगल में और जो फर्स्ट एपीआई इंट्रोडक्शन ट्रेलो है उसके ऊपर हमें जाना है और यहाँ पे हमें ये पावर ऑफ एडमिन्स का हमें यूआरएल मिलेगा। यहाँ से हम API key and generate new API, हम बेसिकली न्यू एपीआई की जनरेट कर सकते हैं। तो ये पावर ऑफ एडमिन्स में गए यहाँ पे और हमें यहाँ पे न्यू पे सिलेक्ट करना है, न्यू, और ये सारी इंफॉर्मेशन फिल करनी है। तो ये इंफॉर्मेशन में बेसिकली वो कौन से पर्पस के लिए, तो मैं यहाँ पे यूट्यूब का टीचिंग करवा रहा हूँ, यूट्यूब एपीआई डेमो के लिए टोकन जनरेट करना है, वो मैं मेंशन कर देता हूँ। वर्क स्पेस यूट्यूब ट्यूटोरियल, ये वर्क स्पेस को एक्सेस चाहिए। यू आर एल में कोई भी यू आर एल मेंशन कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे ये यू आर एल मेंशन कर दी, वो ऑप्शनल और बेसिकली यहाँ पे मेरे को ईमेल आईडी स्पेसिफाई करना है। तो यहाँ पे जो भी मेरा ईमेल आईडी है Nishant N I S dot G H L at the rate Gmail dot com, तो ये मेरे को पास करना है email I D N I S dot G H L. Copy करूँ सपोर्ट में और ऑथर में मेरा नाम डाल देता हूँ और क्रिएट। और उसके बाद मेरे को ये स्क्रीन पे नेविगेट करेगा, मेरे को इसको सेव करना है। फिर हमें यहाँ पे जाना है जनरेट न्यू एपीआई की, जनरेट एपीआई की। तो यहाँ पे मेरे को API key and API secret मिल गया। तो ये दोनों चीज़ों को कॉपी करके रख लेना है। आ, ये इसके बिना हम एपीआई कोई भी एपीआई को ट्रिगर नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहले ये एपीआई की है, आ, मैं इसको नोटपैड में स्टोर कर लेता हूँ। एपीआई की इसको क्लिपबोर्ड में कॉपी किया और सेव किया। उसके बाद सीक्रेट है, सीक्रेट को भी स्टोर करना है, सीक्रेट को भी मैंने स्टोर कर लिया। इसके बाद हमें टोकन जनरेट करना है। तो यहाँ पे हमें टोकन के ऊपर क्लिक करना है और ये सारी चीज़ों में हमें इसको अलाउ करना है, तो हमें ये टोकन मिल जाएगा। ये बेसिकली हमारा एपीआई का टोकन है। तो ये एपीआई से टोकन से हम एपीआई को ट्रिगर कर सकते हैं। तो टोकन को भी हमें सेव कर लेना है। तो हमारे पास तीन डेटा हो गए यहाँ पे, API key, secret and token. और एपीआई की एंड टोकन दोनों इंपॉर्टेंट है एपीआई को एग्जीक्यूट करने के लिए। तो ये चीज़ें आप अपना ईमेल आईडी से ट्राई करो और टोकन और एपीआई की सीक्रेट जनरेट कर लो। हम नेक्स्ट सेशन से हम डिस्कस करेंगे कि ये सारी एपीआई से हम कार्ड कैसे फेच करेंगे, वर्क स्पेस कैसे फेच करेंगे, वो सब चीज़ें हम नेक्स्ट सेशन से डिस्कस करेंगे। धन्यवाद, थैंक यू.